शूर्या के एक छक्के से हिला किर्केट जगत सूर्या के सामने गेनबाजी नहीं करेंगे गेनबाज सूर्य कुमार यादों की बल्लेवाजी देखने के बाद पूरा किर्केट जगत हिल गया है एक ऐसा खिलाडी जो बल्ले वाजी करते समय किसी भी गेन बाज की धज्जियां उड़ा सकता है ना वाइट छोड़ता है ना बाउंसर छोड़ता है ना यार कर ना वाइट यार कर छोड़ता है सुर्या ने स्रिलंका के खिलाफ T20 सीरीज के तीसरे मुकाबले में तावर तोर सत्की पारी खेली राज कोड T20 में सुर्या ने ऐसे साट खेले जिन पर किसी को भरोसा नहीं हुआ सुर्या 51 गेनों में 112 रन बना कर नावाद रहे सुर्या ने 45 गेनों में अपना सतक पूरा किया सुर्या ने इस पारी में 7 चोक्य और 9 चक्के लगाए आपने कल्टी मारते हुए कैश पकड़ते हुए तो देखा होगा लेकिन क्या आपने सोचा था एक ऐसा खिलाडी आएगा जो कल्टी मारते हुए छक्का मारेगा बाहर कूद कर चोके लगाएगा डिविलियस का भी गुरू है अपना सुर्या सुर्य कुमार यादों ने पारी के दोरान 360 डिग्री साट खेले मैदान के हर कोने में पाउंडरी लगाई सुर्या ने तेरवे ओवर में कुछ ऐसा कर दिया जिस पर किसी को भरोसा नहीं हुआ स्री लंका के मदुसंका ने तेरवे ओवर की दूसरी गेन ओफिस्टम के काफी बाहर फेकी इतनी बाहर की वाइट दी जाती लेकिन सुर्या ने कल्टी मारते हुए बिकेट कीपर के उपर से छक्का मार दिया विराट कोली का छक्का हो या सुर कुमार यादो का सचिन का अपर कठो या फिर रोही सर्मा का पुल सॉट या फिर रिवर सूइब जैसे सॉट की खोज होती रही है लेकिन ऐसे में सवाल है कि सुर्या के इस सॉट को क्या नाम दिया लगी के दोरान सुर्या ने कई ऐसे सॉट खेले इसमिन गेंदबाजों के खिलाब क्रीज से बाहर कूद कर कवर के उपर से चोके छक्के लगा है जिसे देखकर वेस्टन डीज के साही होप ने टूइट में लिखा स्टाप इट स्काई यानि बंद करो सुर्या पाकिस्तान के दानिस करेरिया ने कहा असली 360 डिग्री प्लेयर डिविलियस नहीं सुर्या है राहो दर्वीर ने खुद सुर्या से पूछ लिया ऐसा कैसे किया सुर्या आपको बता दे 1774 में क्रिकेट के नियमों को लिखा गया और बाद में 1774 में संसोधित किया गया जिसमें LPW आफिस टंप, मिडिल इस टंप, लेग इस टंप, बनले की अधिकतम चोड़ाई जैसे नियम जोड़े गए लेकिन क्या सुर्या के लिए कोई नियम है जवाब मिलेगा नहीं अगर गेंद बाद का पैर लाइन से जरा सा बाहर चला जाए तो नोबाल होती है लेकिन सुर्या के लिए कोई पावंदी नहीं सुर्या जहां चाहे बॉल दोड़ कर, ऊट कर मार सकते है ऐसे में सबसे बड़ा सवाल है कि गेनबाज सूर्या के सामने गेनबाजी कैसे करेंगे। ऐसे में गेनबाजों में सूर्या का खौफ बन गया है। सूर्या को गेनबाज गेन फेके तो कहां फेके। ऐसे में हर गेनबाज सूर्या के सामने गेनबाजी करने से कत्राएगा।